डिपुओं में अगले महीने तेरह रुपये तक सस्ता मिलेगा रिफाइंड तेल। राज्य सरकार ने हिमाचल प्रदेश के राशन कार्ड धारकों को राहत दी है। सरसों के बाद सरकार ने अब फोर्टिफाइड सोयाबीन रिफाइंड तेल तेरह रुपये सस्ता कर दिया है। उपभोक्ताओं को डिपो में रिफाइंड तेल अगले महीने जुलाई से एक सौ चार रुपये प्रति लीटर मिलेगा। सरकार के इस फैसले से प्रदेश के साढ़े उन्नीस लाख राशन कार्ड धारक लाभान्वित होंगे। सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के साढ़े सात लाख उपभोक्ताओं को आठ और साढ़े ग्यारह एपीएल परिवारों को तेरह रुपये का फायदा होगा। इससे पूर्व राशन कार्ड परिवारों को खाद्य तेल एक सौ बारह रुपये प्रति लीटर, जबकि एपीएल राशन कार्ड धारकों को एक सौ सत्रह रुपये प्रति लीटर की दर से उपलब्ध हो रहा था। मुख्यमंत्री ने कहा कि खाद्य तेल की दरें पिछली दरों की तुलना में कम हैं। हाल ही में सरकार ने सरसों के तेल के दाम में सैंतीस रुपये प्रति लीटर कम करने का निर्णय लिया है। अब राशन कार्ड धारक उचित मूल्य की दुकानों से सरसों का तेल एक सौ दस रुपये प्रति लीटर ले रहे हैं। जुलाई के लिए एक सौ चार रुपये प्रति लीटर दाम तय हो गए हैं। एनएफएसए परिवारों को होगा आठ रुपये का फ़ायदा। साढ़े उन्नीस लाख राशन कार्ड परिवार को राहत। ग्यारह किलो आटा, पाँच किलो चावल की अलॉटमेंट भी जारी हो गई है। ग्यारह किलो आटा और पाँच किलो चावल भी मिलेगा। अगस्त में उपभोक्ताओं के लिए राशन का कोटा बढ़ाया गया है। अब की बार अगस्त में आएगा ये कोटा बढ़कर। बरसात के चलते जिलों में चावल की मांग है, वो कम हो गई है। आटा खराब होने की संभावना है, इसलिए अगस्त से ये सारी सुविधाएँ।